जय श्री राम। जीवन और मरण इस धरती का अटल सत्य है। जो व्यक्ति जन्म लेता है उसे एक न एक दिन इस धराधाम को छोड़कर जाना ही पड़ता है। और जब मृत्यु हो जाती है उसके बाद विभिन्न धार्मिक मान्यताओं के अनुसार कुछ लोगों को दफना दिया जाता है और कुछ लोगों को जला दिया जाता है। इन दोनों ही प्रसंग में आज के युवा जो हैं वो उनमें एक ट्रेंड चल पड़ा है कि वो जो कोई भी मरता है उसके आ, उस, उसके शोक में वो आरआईपी लिख देते हैं। ये एक वेस्टर्न कल्चर है और उस वेस्टर्न कल्चर के बहकावे में आकर के आज के युवक आरआईपी लिखना शुरू कर देते हैं। इसके कारण हमारे युवाओं को धर्म की मूल अवधारणाएं या तो पता ही नहीं है अथवा विकृत हो चुकी हैं। आरआईपी शब्द का अर्थ होता है रेस्ट इन पीस, शांति से आराम करो। यह शब्द उनके लिए प्रयोग में लाया जाता है जिन्हें कब्र में दफनाया गया हो, क्योंकि ईसाई अथवा मुस्लिम मान्यताओं के अनुसार जब डूम्स डे आएगा, जजमेंट का डे आएगा, कयामत का दिन आएगा, उस दिन कब्र में पड़े ये सभी मुर्दे पुनर्जीवित हो जाएंगे। अतः उनसे कहा जाता है कि उस कयामत के दिन के इंतजार में शांति से आराम करो, रेस्ट इन पीस। लेकिन हिंदू मान्यताओं के अनुसार शरीर नश्वर है, आत्मा अमर है। हिंदू धर्म में शरीर को जला दिया जाता है, अतः उनके रेस्ट इन पीस का सवाल ही नहीं उत्पन्न होता। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार मनुष्य की मृत्यु होते ही उसकी आत्मा उस शरीर से निकल करके किसी दूसरे नए जीव का या शरीर नवजात में प्रवेश कर जाती है। उस आत्मा को अगली यात्रा हेतु गति प्रदान करने के लिए ही श्राद्ध कर्म एवं शांति पाठ आयोजित किए जाते हैं। अतः किसी हिंदू मृतात्मा हेतु आरआईपी शब्द का प्रयोग न किया जाए। अगर कोई हिंदू मृत आत्मा है तो उनके लिए श्रद्धांजलि, विनम्र श्रद्धांजलि, शांति, आत्मा को सद्गति प्रदान करें जैसे वाक्य लिखे जाने चाहिए, न कि आरआईपी। इसलिए हिंदू धर्म में, हिंदू sanatan dharm में आरआईपी का आरआईपी कर दीजिए। हमारे धर्म में आरआईपी का कोई स्थान नहीं है। सबको श्रद्धांजलि दीजिए और उनके सद्गति के लिए, उनकी आत्मा की सद्गति के लिए प्रार्थना कीजिए। अपने अप, अपने कल्चर को पहचानिए, अपने संस्कृति को पहचानिए और अपने अंदर जो भी गलत अवधारणाएं हैं या विकृतियां हो चुकी हैं उनसे निकलिए। फिर मिलते हैं एक नए तथ्य के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।